एवरीवन, I hope आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों। तो आज एक भिंडी का चलिए बहुत ही मसालेदार एकदम चटपटा बिना प्याज लहसुन का मैं आप लोगों के साथ एक मसालेदार भिंडी की recipe शेयर कर रही हूँ। तो आप लोगों को ये बहुत अच्छा लगेगा। तो भिंडी तो बहुत आप लोगों ने खाई होगी, प्याज लहसुन bhindi do pyaza, पर ये बिना प्याज लहसुन का ये भिंडी एक बार आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। ये जितना बनाने में आसान है उतना ही खाने में लाजवाब और टेस्ट है इसका। तो एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई करें। इसके लिए मैंने हाफ के जी के करीब मैंने भिंडी ले लिया है। अब भिंडी को अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया। अच्छे से धोने के बाद एक एक भिंडी में मैंने दो दो ही टुकड़ा किया। आप चाहे तो अगर छोटा भिंडी है तो आप एक ही रहने दो। उसके बाद मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए दूसरे साइड में रख दिया था और उसमें मैंने ले लिया सरसों का तेल। दो चम्मच के करीब मैंने उसमें तेल डाला है और भिंडी को हमें अच्छे से भूनना है। इसको ढक ढक के मत पकाए, वरना इसका कलर है ना पूरा, इसका जो ग्रीन पन का जो कलर है वो हट जाता है, वो अच्छा नहीं लगता फिर मुझे। और स्वाद के अनुसार मैंने नमक डाल दिया इसमें, हल्दी थोड़े से हाफ चम्मच के करीब हल्दी डालना है और हाफ चम्मच के करीब मैंने इसमें डाल दिया है लाल मिर्च पाउडर। अब इसको हम अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि जब मसाला हल्का सा तीखा हल्दी और नमक डाल देते हैं ना, तो जब भूनते हैं तो अंदर तक वो मसाला का टेस्ट चला जाता है, थोड़ा तीखापन और हल्दी नमक का सब टेस्ट चला जाता है। और भूनते ही थोड़ा चिपचिपा जैसा हो जाता है ना भिंडी, तो मैंने इसमें थोड़ा सा नींबू का रस मैंने डाल दिया है। पाँच से छः बूंद मैंने नींबू का रस डाल दिया, जिससे इसका चिपचिपापन हट जाए और इसे हम अच्छी तरह से भून पाएँ। तो आप देख सकते हैं हमारा भिंडी एकदम अच्छी तरह से भून गया है। हमारा भिंडी लगभग भून चुका है। तो अब हम इसके अंदर एक चम्मच भर के या डेढ़ चम्मच के करीब मैंने इसके अंदर बेसन को डाल दिया। और बेसन भी हमारा भिंडी के साथ साथ भून जाए, क्योंकि अगर पहले हम बेसन डाल देते तो हमारा भिंडी अच्छी तरह से नहीं भून पाता, इसीलिए मैंने इसमें बेसन भी डाल, बेसन मैंने दो मिनट पहले ही डाला ताकि वो अच्छी तरह से बेसन भी लास्ट में हम भून लें। और दूसरी तरफ हम इसका मसाला भी रेडी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने ले लिया हाफ कप के करीब दही और उसके अंदर मैंने डाल दिया है धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और इधर हमारा आप देख सकते हैं भिंडी भी पूरा रेडी हो गया है। अब हम इसके मसाले की ग्रेवी के लिए रेडी करेंगे मसाला। तो इसी कढ़ाई में हम अलग से कोई बर्तन नहीं ले रहे हैं, हम इसी कढ़ाई में दो से तीन चम्मच मैंने तेल डाल दिया है। हमें बहुत ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसके अंदर मैंने डाल दिया है हाफ चम्मच के करीब साब सरसों दाना और थोड़ा सा मैंने हींग डाला है। और उसके साथ ही मैंने डाल दिया है दो से आठ दस करी पत्ता और एक सूखी लाल मिर्च। ये तड़का हमारा रेडी हो गया। अब ये तड़के को अच्छे से चटकने देना है। उसके बाद हम इसके अंदर इसको हम एक मिनट के करीब भून ले ताकि हमारा मसाला अच्छी तरह से चटक जाए। उसके बाद हम इसके अंदर जो मसाला रेडी किए हैं उसको डाल देते हैं। अब मसाले को हमें बिल्कुल छोड़ना नहीं, क्योंकि ये दही है फट ना जाए, इस वजह से हमें मसाले को अच्छी तरह से चलाते रहना है और इसे भूनना है। और फिर हम इसमें अंदर नमक भी थोड़ा डालेंगे, पर हमें ध्यान रखना है कि हमने पहले भी भिंडी भिंडी को भूनते टाइम भी नमक डाला है, इसलिए हमें नमक नमक को उसको ध्यान रख कर ही हमें इसमें नमक डालना है। और आप देख सकते हैं हमारा मसाला भी एकदम तेल छोड़ दिया है। अब इसके अंदर पहले से भुना हुआ जो भिंडी है हम उसके अंदर डाल रहे हैं। आप चाहे तो इसको ऐसे सूखा भी रख सकते हो, ये बहुत टेस्टी लगता है। पर मुझे थोड़ा ग्रेवी वाला बनाना था आज, इसीलिए मैं इसको ग्रेवी वाली बनाऊंगी। और आप चाहे तो इसको ऐसे भी रख सकते हैं। तो थोड़ी देर इसको भूनने के बाद हम इसमें जितना मुझे ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से मैं इसके अंदर पानी डाल दूँगी, क्योंकि मैं ग्रेवी वाली आज बना रही हूँ इसलिए मैं ग्रेवी मतलब पानी डाल रही हूँ। आपको अगर सूखा रखना है तो आप वैसे भी उसको रख सकते हो। और ये यकीन मानिए बहुत टेस्टी होता है, बहुत ही लाजवाब होता है। और बात करते करते हमारा ये भिंडी की ग्रेवी वाली जो सब्ज़ी है ना, बिना प्याज लहसुन की ग्रेवी वाली सब्ज़ी एकदम बनकर रेडी हो गई। तो आप लोग देख सकते हैं इसका कलर और टेक्सचर देखिए, कोई बोल ही नहीं सकता इसमें प्याज लहसुन नहीं है।
हो गया आप देख सकते हैं कलर कितना मस्त आया है। अब हमारा सब्ज़ी अब ये आप इसे सर्व कर।
तो I hope कि आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।